Welcome to Learning Mitram. आज हम क्लास नाइन्थ के पॉलिटिकल साइंस के बुक का एक्सरसाइज थर्ड chunavi rajneeti की थ्योरी को डिस्कस करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन ऑन भी कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो चलिए अब हम इसे शुरू करते हैं। जैसा कि यहाँ चैप्टर दिया हुआ है तीन और चुनावी राजनीति के बारे में जानेंगे कि चुनावी राजनीतिक होता क्या है। सबसे पहले यह जान लीजिए कि चुनाव क्या होता है। आपने पिछले चैप्टर में चुनाव और लोकतंत्र के बारे में बहुत सारी कहानियाँ पढ़ी हैं। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप पहले उस प्रीवियस वीडियो को देखें ताकि आपको यह आसानी से समझ में आ सके। तो चुनावी राजनीति क्या होता है? जहाँ चुनाव होते हैं और जहाँ चुनाव में बहुत सारी पार्टियाँ क्या करती हैं, अपने अपने जो उनको चिन्ह मिला होता है, जैसे मान लीजिए कि कांग्रेस का हाथ है या फिर बीजेपी का कमल छाप है, तो इस तरीके के चिन्ह से वो क्या करती हैं, अपनी पार्टियाँ बनाती है। तब उन्हें उनकी पार्टियों का मतलब मत मतगणना होता है और फिर जाकर जो है चुनाव की प्रक्रिया आरंभ होती है। तो ये सारी चीज़ें जो है चुनावी राजनीति में आती हैं। अब चुनावी राजनीति के अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जिस समय चुनाव होता है तो उस समय क्या होता है कि सबसे पहले पार्टियां को बनाया जाता है और पार्टियों को बनाने के बाद जो है जो निर्वाचन आयोग होता है उस पार्टी को चिन्ह दिया जाता है। फिर पार्टी को चिन्ह मिल जाने के बाद जो है सभी मतलब अपने अपने पार्टियां क्या करती हैं, अपने शहरों में, अपने जगहों पर, अपने वार्ड में, मोहल्लों में इसका प्रचार प्रसार करती हैं। जो भी पार्टी जो है मतलब अच्छा कार्य करती है या अच्छा कार्य करने का जनता से वादा करती है, उनको ही भविष्य में क्या किया जाता है, मतलब चुना जाता है सत्ता के दौर में कि किसका शासन होगा। जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिलते हैं उन्हीं को जो है शासन चुना जाता है। तो इस चुनावी राजनीति में बहुत सारे दौर होते हैं। मतलब इसमें क्या होता है कि प्रतिद्वंदिता होती है, बहुत सारे दल जो है एक दूसरे से लड़ते हैं, चुनाव करते हैं और जो भी इसमें जीतता है उन्हें ही हम क्या करते हैं, मतलब अपना सर, अपनी सरकार को क्या करते हैं, चुनते हैं। तो हम इस चैप्टर में बहुत सारी बातें को जानेंगे कि चुनाव कराने में चुनाव आयोग की क्या भूमिका होती है। सबसे पहले चुनाव क्यों जरूरी होता है, इसमें एक कहानी दी गई है हरियाणा के विधानसभा चुनाव के बारे में कि एक नेता है जिसका नाम है श्री देवीलाल। वो हरियाणा में चुनाव मतलब के लिए मतलब खड़े हुए हैं। तो वो बहुत ज़्यादा ही प्रसिद्ध नेता हैं। उन्होंने एक दिन में लगभग नौ मतलब रैली जो है वो देखी और उसमें भाषण दिया है। ये जो है हरियाणा में उनकी दसवीं रैली रहती है और सभी अपने नेता का इंतज़ार करते रहते हैं कि नेताजी अब आएंगे और भाषण देंगे। नेता जैसे ही कोई गाड़ी गुजरती है, लोगों के मन में हलचल पैदा हो जाता है कि हमारे नेता जो है अब पहुंचने वाले हैं। तो सभी नेता नेता का इंतज़ार करते थे। नेताजी आते हैं और भाषण देते हैं कि अगर आप हमारी सरकार को चुनते हैं तो हम आपके लिए अच्छा काम करेंगे, आपके किसानों और श्रमिकों का जो ऋण है, कर है, वो माफ़ कर देंगे। तो इस तरीके के वादों से जनता काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होती है और तत्पश्चात जो है जब चुनाव होता है तो उन्हें चुन लिया जाता है और चुनने के पश्चात जो है वो जिन्होंने अपना आ, मतलब जनता से वादा किया था सरकार ने कि हम आपका ऋण माफ़ कर देंगे, उन्होंने क्या किया कि जनता का ऋण जो है वो माफ़ कर दिया और इस तरीके से जो है सरकार चुनी गई और मतलब लोगों से जो वादा किया गया उनको निभाया गया। तो चुनाव में होता क्या है हमने जान लिया कि नेता क्या करते हैं, आपसे वादे करते हैं और वादों को फिर क्या करते हैं वो निभाते हैं। जिनका कार्य अच्छा होता है उनको भविष्य में चुना भी जाता है। और श्री देवीलाल को हरियाणा में जब चुना गया था तो उन्हें चार वर्षों का शासन मतलब मिला था। उनके अच्छे कामों के कारण वे चार वर्षों तक यहाँ पे शासन कर पाए हैं। अब चुनावों की ज़रूरत क्यों होती है? चुनावों की ज़रूरत इसलिए होती है, ये बात हम जानेंगे कि शुरुआत में जब हमारे यहाँ लोकतांत्रिक व्यवस्था नहीं थी, लोकतांत्रिक व्यवस्था तो आप जानते ही हम किसे कहते हैं, लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा जनता के लिए किया गया शासन है। यह जो प्रमुख वाक्य है यह आपको अब्राहम लिंकन अमेरिका के राष्ट्रपति के द्वारा दी गई थी। तो आज लोकतंत्र पूरी दुनिया में विद्यमान है और सौ से ज़्यादा देशों में लोकतंत्र की ही मांग है, क्योंकि जिस समय राजा का शासन हुआ करता था हम अपने अपने तरीके से पढ़ नहीं सकते, लिख नहीं सकते, कहीं जा नहीं सकते, राजा का जो भी आदेश होता था उसी पे हमको पालन करना पड़ता था। तो चुनाव ज़रूरी क्यों होते हैं? क्योंकि इसमें क्या होता है, जो सरकार और दोनों जो जनताएं होती हैं उनका क्या दायित्व होता है, और जो जनता होती है उनको अपनी शक्ति का एहसास होता है कि हमारे पास भी क्या शक्ति है कि हम जो है सरकार को चुनते हैं। और मतलब चुनाव जब होते रहते हैं तो लोगों को भी यह विश्वास होता है कि मतलब हमने जिस सरकार को चुना है वो हमारे वादों को पूरा करेगी। और जिस भी मतलब सरकार जो होती है जो भी वादों को निभाती है आ, मतलब उनको सरकार तो चुना ही जाता है अगले वर्षों के लिए भी, लेकिन जो सरकारें अपना वादा नहीं निभाती हैं उनको नहीं वापस से चुना जाता है। कहने का अर्थ यह है कि मान लीजिए कोई नेता है, जैसे वो भाषण दे रहे हैं कि हम आपको जल देंगे, आ, उसके बाद आपकी जो पानी की समस्या उसको दूर कर देंगे, आपकी बिजली की समस्या को दूर कर देंगे, आपके मोहल्लों में सड़कें बनवा देंगे, आपके बच्चों को स्कूल जाने में किसी भी तरीके से कोई कठिनाई नहीं होगी, आपको भी जो है इतने लोग जो बेरोज़गार हैं इंडिया में उनको रोज़गार प्रदान करेंगे। तो इस तरीके के वादों से जनता काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होती है, जो सभी नेता अपने अपने भाषण में देते हैं। अब बात यह है कि यह पूरा होता है या नहीं होता, ये तो वक्त की बात है कि जब मतलब सरकारें जीत जाती हैं और नेता बन जाते हैं तो वो हमारे कितने वादों को पूरा कर पाती है। सौ प्रतिशत में से मात्र बीस या तीस प्रतिशत वादों को ही पूरा कर पाती है। अगर कोई पचास या साठ प्रतिशत वादों को पूरा कर लेता है तो फिर उसी की सरकार अगले वर्ष भी बनती है। इसमें भी कहने का अर्थ यह है कि मान लीजिए कि किसी सरकार ने अपने वादों को पूरा नहीं किया तो वो बहुत सारे वादों को इसलिए भी पूरा नहीं करती है क्योंकि जब अगले वर्ष उनको चुना जाएगा तो यह वो वादा करेगी कि हमने तो पिछले में बहुत सारे कामों को किया है, अब जब हम अगली बार सरकार चुनेंगे तो अपने बाकी सारे कामों को भी कर देंगे। तो ये chunavi rajneeti होती है जो हर नेता जो है वो करते हैं, चाहे जैसे भी हो। तो चुनाव की ज़रूरत हमें इसलिए होती है कि हमारे जितने भी मतलब जनता है उनकी जो भी मतलब मांगे होती हैं और जो उनका अधिकार होता है, मानवीय अधिकार, उनको वो किस तरीके से लेते हैं और सरकार चुनने के बाद जो सरकार उन दायित्वों को किस तरीके से पूरी करती है, इसलिए चुनाव की आवश्यकता जो है वो होती ही है।
अब चुनाव को लोकतांत्रिक मानने के क्या आधार हैं? हो सकता है मान लीजिए दुनिया इतनी बड़ी है, आज हमारे यहाँ लोकतंत्र है, लेकिन अगर कहीं लोकतंत्र नहीं हो तो क्या होगा? बहुत सारे ऐसे देश हैं जहाँ लोकतंत्र नहीं है। लोकतंत्र को तो हम बखूबी समझ चुके हैं कि यहाँ पे जो है जनता के द्वारा वोट दिया जाता है और सरकार को चुना जाता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जनता जो है वो ही सरकार चुनती है और हमने जाना भी है कि लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा किया गया शासन है। यह जनता के लिए होता है और सरकार जो भी होती है वो जनता के लिए कार्य करती है। तो लोकतंत्र में हमें अपनी शक्ति का एहसास होता है। दूसरी बात क्या है कि लोकतंत्र ऐसी चीज़ है जहां आपको समानता का एहसास होगा। और जैसे मान लीजिए बहुत ज़्यादा गरीब देश और बहुत ज़्यादा अमीर, मतलब एक ही देश में दो लोग पलते हैं, गरीब और अमीर, उसी में जातियाँ भी बटी होती हैं, कुछ ऊंची जाति होती है, कुछ नीची जाति होती है। तो इस आधार पर हम समाज में काफ़ी ज़्यादा भेदभाव देखते हैं और जिनके साथ भेदभाव होता है वो महसूस करते हैं कि मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए। मान लीजिए कि आपको जात के वजह से या अमीरी गरीबी की वजह से किसी जगह अच्छे पढ़ाई लिखाई में नामांकन नहीं मिल पाता है और उनको मिल जाता है जो या तो पैसे से अमीर है या कास्ट में ऊपर है, तो उस वक्त आपको बहुत ज़्यादा बुरा लगेगा या कोई आपसे बात नहीं करता है आपके कास्ट के कारण या गरीबी के कारण या रंग रूप के कारण, तो उस समय भी आपको बहुत ज़्यादा ख़राब अनुभव पहुँचेगा। तो इन सब अनुभवों को हम दूर करके हमें लोकतंत्र में क्या होता है, समानता का एहसास होता है। जब भी कभी हम वोट डालने जाते हैं तो भारत के प्रत्येक नागरिक को कितने वर्ष में वोट डालने का अधिकार है? अठारह वर्ष। आपको भी ये बात पता होगी। तो जिस समय हम वोट डालने जाते हैं ना, उस समय जब हम लाइन में खड़े रहते हैं तो हर व्यक्ति, चाहे वो अमीर हो या गरीब हो, सब सभी एक लाइन में खड़े होते हैं। और एक लाइन में खड़े होते हैं तो उस समय लोगों को समानता का एहसास होता है कि देखिए वो भी अमीर है और हम भी गरीब है, लेकिन हम लोग क्या किए हैं, साथ साथ लाइन में खड़े हैं। अगर कोई अमीर है या फिर मतलब उसका कास्ट ऊंचा है तो कास्ट और मतलब अमीरी के आधार पर जो है हम वोटिंग मतलब वोटिंग व्यवस्था में जो है इस तरीके का भेदभाव नहीं देखने को मिलता है। तो चुनाव को लोकतांत्रिक मानने का जो आधार है वो यही होता है। हर व्यक्ति का जो अपना वोट होता है वो क्या होता है, दूसरे व्यक्ति के ही तरह शक्तिशाली होता है, मतलब हर व्यक्ति का समान वोट होता है, समान मतलब मोल होता है। और चुनाव में जो विकल्प होते हैं, पार्टियों को उम्मीदवार को चुनाव में उतारने की आज़ादी और मतदाताओं के लिए विकल्प पेश करते हैं। तीसरा क्या है कि चुनाव का अवसर नियमित अंतराल पर मिलता रहता है। नए चुनाव कुछ वर्षों में ज़रूर कराए जाने चाहिए, क्योंकि एक ही तरह की सरकार होगी ना तो लोग बोर हो जाएंगे। बोर होने का मतलब क्या है, वो जो सरकार बनी है वो भी हम लोग को अच्छी तरीके से समझ जाएगी। अगर अच्छा शासन करती है तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर हमारे लिए कुछ अच्छा करती ही नहीं है, मान लीजिए दुनिया में इतनी सारी बेरोज़गारी है, बेरोज़गारी तो आपको पता होगा हम किसे कहते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग जो पढ़ लिख लेते हैं जिन्हें रोज़गार नहीं मिलता, उसे हम बेरोज़गार कहते हैं। और हमारे यहाँ फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा बेरोज़गारी है भारत में। तो अगर इन सब चीज़ों को दूर करने की बात सरकार करती है तो तब तो ठीक है, लेकिन ऐसा होता है नहीं। चौथा है जिसे चाहे वास्तव में चुनाव उसी का होना चाहिए। पांचवा क्या है कि चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष ढंग से कराए जाने चाहिए, जिससे कि लोग सचमुच अपनी इच्छा से व्यक्ति को चुन सके। बहुत बात बहुत बार क्या होता है ना कि जब चुनाव होते हैं तो बहुत सारी ऐसी पार्टियां होती हैं जिनका मतलब ज़्यादा अधिकार होता है। मान लीजिए शक्ति जिसको बोलते हैं, पावर की, मेरे पास पावर है, हम इस जगह का वोट जो है वो जीत सकते हैं। हम अब जानेंगे कि क्या राजनीतिक प्रतिद्वंदिता अच्छी चीज़ है, मतलब राजनीतिक प्रतिद्वंदिता क्या होता है, आपसे पूछा जा रहा है कि अच्छी चीज़ है। राजनीतिक प्रतिद्वंदिता का कहने का अर्थ है कि जब चुनाव होता है तो उसमें राजनीतिक प्रतियोगिता या प्रतिद्वंदी क्या करते हैं, हर तरीके से जो है आ, मतलब अलग अलग प्रतियोगिता का रूप लेते हैं। हर एक तरीके से कंपटीशन होता है। मतलब यहाँ पे आप जितनी भी पार्टियों को देखें वो हर संभव प्रयास करती है कि हम अपनी जनता का दिल जो है वो भाषण के आधार पर जीत सके, ताकि जो है हमारी जनता हमसे संतुष्ट हो जाए। इस तरीके से लोग क्या करते हैं, अपने वार्डों में, मोहल्लों में जाकर जैसे कि मिठाई बंटवाना या फिर कपड़े बंटवाना या फिर जनता का ध्यान रखना या किसी को अगर चोट लग जाती है तो उनकी देख रेख करना। मतलब वोट को जीतने के लिए सरकार हर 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 हथकंडे को क्या करती है, अपनाती है, ताकि जो है जिस समय वोट की प्रक्रिया हो वो उसी पार्टी को वोट दे जिन्होंने आपको किया है। तो ये सारी चीज़ें क्या होती है, राजनीतिक प्रतिद्वंदिता में मिलती है। लोग हर जितने भी पार्टियां होती हैं वो बहुत ज़्यादा प्रयास करती हैं कि हमारा जो मतलब प्रक्रिया है वो ज़्यादा अच्छा हो। तो यह प्रतिद्वंदिता जो है आपको हमेशा देखने को मिलेगी और कभी-कभी ये अच्छी भी होती है क्योंकि लोग इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, जो राजनीतिक पार्टी के लोग होते हैं और जनता के लिए आगे आकर कार्य करते हैं। तो उस समय तो यही लगता है कि जो जनता के लिए कार्य कर रहे हैं वही हो सकता है हमारे लिए भविष्य में भी अच्छा कार्य करेंगे। तो ये सारी चीज़ें देखते हुए भी क्या होता है कि वोटों के मतलब उनके कामों को देखकर जो है सरकार को चुना जाता है। यहाँ पे देखिए एक कार्टून दिया हुआ है, मतलब इसको हम समझेंगे कि मेरे पास योजनाएं हैं और घोषणाएं हैं और वादे हैं, ऐसा सरकार बोलती है, लेकिन जो जनता वो बोलती है कि मेरे पास वोट है। मतलब वोट का क्या है यहाँ पे ज़्यादा महत्व आपको दिख रहा होगा। और यहाँ पे दूसरा चित्र देखिए, यहाँ पे दोनों कार्टून जो दिए गए हैं वो बता रहे हैं कि प्रत्येक कार्टून का क्या संदेश है। इसे अपने शब्दों में लिखना है, अपनी कक्षा में इसे चर्चा करना है कि इसमें कौन सा कार्टून आपके अपने इलाके की असलियत के करीब है। मतदाता और उम्मीदवार के संबंधों पर चुनाव का असर बताने वाला एक कार्टून खुद बना। इस तरीके का कार्टून क्या कर सकते हैं आप भी बना सकते हैं। यहाँ पे भी जो दूसरा कार्टून दिया हुआ है, पहला कार्टून में तो हम समझ गए कि यहाँ पे सरकार बोलती है कि मेरे पास योजनाएं और घोषणाएं हैं और वादे हैं, तो जब वो सरकार बनेगी तब तो इस योजना और घोषणा और वादों को पूरा करेगी। और व्यक्ति जो है अपना वोट का अधिकार बताता है कि मेरे पास वोट है, जिसको भी वोट दिया जाएगा वही सरकार जो है वो चुना जाएगा जिसका ज़्यादा वोट होगा। और दूसरा आप देख रहे हैं कि नेता जो है बहुत सारे वादों को कर की कर चुकी है और उसके बाद जो है अपने वादों को निभाने में सफल होती है या नहीं होती है, कितने वादों को वो पूरा करती है या नहीं करती है। तो ये दोनों चित्र में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है मतलब जो नेता होते हैं वो हमसे वादे करते हैं और पूरा करते हैं या नहीं। आप भी इस तरीके का चित्र जो है वो बना सकते हैं।
अब हम आगे देखेंगे कि चुनाव की हमारी प्रणाली क्या है, मतलब हमारे यहाँ जो चुनाव है वो किस प्रकार होते हैं। तो हमारे यहाँ जो देश में चुनाव होते हैं उनका स्वरूप जो है वो लोकतांत्रिक है और लोकतांत्रिक व्यवस्था जो है वो पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। शायद ही कोई ऐसा देश होगा जिसमें लोकतांत्रिक व्यवस्था नहीं है। कुछ कुछ ऐसे देश हैं जैसे कि अगर आप पाकिस्तान के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पे पूरी तरीके से लोकतांत्रिक व्यवस्था नहीं है। वहाँ पर ज़्यादा जो है वो सेना का शासन होता है। सेना का शासन करने का अर्थ है कि नाम मात्र के जो प्रधानमंत्री हैं वो बस आपके सामने हैं, बाकी सारा कार्य जो है वो सेना का ही होगा। सेना के ही अंडर में जो है प्रधानमंत्री भी कार्य करते हैं। अगर वे नहीं कार्य करते तो या तो उन्हें मारने की धमकी दी जाती है या फिर उनके ऊपर परिवार पर खतरा मंडराता है। तो अगर सेना का जो शासन होता है जो हमें कहीं कहीं देखने को मिलता है वो बस प्रधानमंत्री की आड़ में सेना का ही शासन दिखाया जाता है और किया जाता है। तो ये बातें हमने समझ ली। और भारत में जो हमारे यहाँ चुनाव की प्रक्रिया है वो प्रत्येक पाँच सालों पे होती है, जिसमें प्रधानमंत्री का चुनाव होता है, उसके बाद आपको जो है वार्ड परिषद का चुनाव होता है, मुख्यमंत्री का चुनाव होता है, एमएलए का चुनाव होता है, ये सारे के सारे, और पंचायत चुनाव भी होते हैं। ये सारे के सारे चुनावों का आधार जो है वो पाँच वर्षों का होता है। इसमें क्या क्या होता है कि हमारे चुनाव प्रणाली में मतलब जो निर्वाचन क्षेत्र होता है उसमें निर्वाचन क्षेत्र के अंतर्गत जो निर्वाचन मेंबर होते हैं वो क्या करते हैं, जो भी पार्टियाँ चुनाव में लड़ना लड़ना चाहती हैं, मतलब कोई भी पार्टी लड़ सकती है। जैसे कि अगर आपकी भी उम्र अगर अठारह से ऊपर है तो आप भी क्या कर सकते हैं, अपनी पार्टी बनाकर उसके बाद लड़ सकते हैं। बस यही वैल्यू क्या होना चाहिए कि जो निर्वाचन क्षेत्र है वहाँ के मेंबर सदस्य हैं उसको मतलब आधार अगर वो दे देते हैं, अगर नाम देते हैं, अगर वेरीफाइड कर देते हैं, तभी आप उस मतलब चुनाव चिन्ह के साथ जो है मतलब चुनाव लड़ सकते हैं। तो चुनाव कोई भी लड़ सकता है, इसमें लोकसभा और विधानसभा दोनों चुनाव होते हैं जो प्रत्येक पाँच साल पे होते हैं। यह हमने जाना। उसके बाद क्या होता है कि मतलब चुनाव प्रणाली के अंतर्गत बहुत सारी पार्टियाँ जो हैं वो आती हैं और पार्टियों के आने के बाद निर्वाचन क्षेत्र जब उन पर मोहर लगा देता है तो वो अपनी पार्टियों के साथ मतलब अपने मोहल्लों में या फिर अपने शहरों में उनका प्रचार प्रसार ज़ोरों से करती है। ज़रूरी नहीं है कि एक स्थान पे केवल एक ही पार्टी हो, बहुत सारी पार्टियाँ होती हैं, अलग अलग होती हैं और वो अपना जो प्रचार प्रसार है वो बहुत मोटे तौर पर करती हैं। जैसे कि लोगों से जाकर मिलना, उनसे बहुत तरीके के वादे करना। अगर मतलब उनका जो चुनावी प्रक्रिया वो सफल हो जाता है और सरकार उनसे संतुष्ट हो जाती है, सरकार से जनता संतुष्ट हो जाती है, तो क्या होता है कि वही पार्टियाँ जो है वो चुनाई जाती हैं और फिर सरकार बनती है। तो इस दौर में क्या होता है कि सरकार जो है वो अपने भाषण को भी मतलब प्रभाव प्रभावित तरीके से देती है ताकि जो है लोगों को समझ में आ सके कि जनता उनसे किस तरीके से, जनता के लिए वो किस तरीके से कार्य करेंगे। यही चुनाव है और इसी तरीके से होता है। और कभी-कभी उपचुनाव भी होता है। जैसे मान लीजिए कि कोई मुख्यमंत्री का पद है और उसकी आ, मतलब अचानक से मृत्यु हो गई तो उस समय उपचुनाव भी करवाए जाते हैं। चुनावी क्षेत्र, हमने चुनावी क्षेत्र के बारे में जाना है कि बहुत सारे चुनावी क्षेत्र होते हैं। यहाँ पे आपको मैप दिख रहा होगा, ये गुलबर्गा का मैप है। गुलबर्गा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र की सीमा और गुलबर्गा कलाबुर्गी जिले की सीमा में अंतर क्यों है? अपने लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र का ऐसा ही नक्शा बनाइए। जैसे कि अगर आप बिहार में रहते हैं तो आप बिहार का नक्शा बना सकते हैं। और गुलबर्गा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में विधानसभा के कितने क्षेत्र हैं, कि आपके लोकसभा क्षेत्र में भी विधानसभा की इतनी सीटें होती हैं। टोटल जो सीटें होती हैं वो 543 सीटें होती हैं और सभी हमारे भारतीय राज्यों में अलग अलग सीटें बटी हुई है। यहाँ पे जो है आपको दिख रहा होगा कि गुलबर्गा में अलग अलग सीटें दिखाई जा रही है, जहाँ पे दक्षिण में चौवालीस है और चितापुरा में चालीस है और गुलबर्गा उत्तर में चौवालीस है और यहाँ पे जो है गुलबर्गा ग्रामीण क्षेत्र में तैंतालीस सीट है, जेवरेगी में पैंतालीस है और चौंतीस जो है अफजलपुरा में है और गुरमीतकल में जो है वो उनचालीस सीटें। यही टोटल सीटें मिलाकर जो है वो चुनाव कराया जाता है और जिस जगह पे भी चुनाव होता है वहाँ पे जीतने के लिए कुछ सीटें जो हैं वो मुख्य रूप से होती हैं। जैसे कि 243 सीट हो सकता है बिहार में जो है वो 243 सीट है टोटल। अब हमने ये सब जान लिया, जैसे कि आपको बताया भी गया कि टोटल जो है वो 543 सीट होता है। इसका विवरण जो है वो आपको आगे भी दिया जाएगा कि किस तरीके से जो है बहुत सारी पार्टियाँ होती हैं। यहाँ पे देखिए एक मैप दिया हुआ जिसमें आपको बहुत अच्छे से समझाया गया है कि ये टोटल सीट है 543, सामान्य जो है वो 412 है, उसकी सीटें सब सारी हैं। और आरक्षित अनुजाति जो है वो 84 है और आरक्षित अनुजनजाति जो है वो सैंतालीस है। ये टोटल सीटें जो हैं 543 बनती हैं, इसी के द्वारा जो है वो चुनाव होता है। यहाँ पे हम एक एक करके देखेंगे कि जो चुनावी पार्टियाँ हैं उनमें कौन कौन से मतलब कितने कितने राज्यों में कितनी कितनी सीटें हैं। आंध्र प्रदेश में 25 है, अरुणाचल प्रदेश में दो है, असम में चौदह है, बिहार में चालीस है, छत्तीसगढ़ में आपको है ग्यारह और गोवा में है दो, गुजरात में है छब्बीस और हरियाणा में है आपको दस और हिमाचल प्रदेश में है चार, झारखंड में है चौदह, कर्नाटक में है अट्ठाईस, केरल में बीस, मध्य प्रदेश में उनतीस, महाराष्ट्र में अड़तालीस, मणिपुर में दो, मेघालय में दो, मिजोरम में एक, नागालैंड में एक, ओडिशा में एक, पंजाब में तेरह, राजस्थान में है आपको पच्चीस, सिक्किम में है आप राजस्थान में पच्चीस, सिक्किम में एक, तमिलनाडु में उनचालीस, तेलंगाना में सत्रह, त्रिपुरा में दो, उत्तर प्रदेश में अस्सी और उत्तराखंड में पाँच और पश्चिम बंगाल में बयालीस टोटल सीटें हैं। और ये तो हमारे राज्यों की हो गई। और केंद्र शासित प्रदेशों की सीटों में अंडमान निकोबार में एक सीट, द्वीप समूह अंडमान निकोबार द्वीप समूह में एक सीट, चंडीगढ़ में एक, दादर नागर हवेली में एक, दमन और दीव में एक, और उसके बाद दिल्ली में सात है, जम्मू कश्मीर में पाँच है, लद्दाख में एक है, लक्षद्वीप में एक है और पुडुचेरी में एक है। ये जितने भी मतलब दिए गए हैं ये अलग अलग राज्यों के सीट है। यहाँ पे आपसे कुछ क्वेश्चन भी किए जा रहे हैं, जिन क्वेश्चन को आप देखें और पढ़ें, और जब हम पढ़ाएंगे इनको तो हम आपको जब क्वेश्चन आंसर बताएंगे तो आपको इसका अच्छे से उत्तर दिया जाएगा। अब देखिए हम आगे की ओर बढ़ते हैं। ये हो गया आपको मतदाता सूची क्या होती है कि एक बार जब निर्वाचन क्षेत्र का फैसला हो जाता है तो यह तय किया जाता है कि कौन वोट दे सकता है और कौन नहीं। मतदाता सूची तो हम अच्छे से जानते हैं, जो भी मतलब जिस भी जगह के नागरिक होते हैं उनको क्या किया जाता है, वोट देना होता है, जिसमें कि प्रत्येक व्यक्ति की उम्र जो है वो अठारह वर्ष से क्या होनी चाहिए, ऊपर होनी चाहिए, तभी वो क्या कर सकते हैं, वोट डाल सकते हैं। हमारे यहाँ जो वोट का आधार है वो क्या है, बिल्कुल एक समान है, मतलब सबका वोट जो है वो इसका आधार क्या है कि सबका वोट का वैल्यू जो है वो बिल्कुल एक ही होगा। जो भी अठारह वर्ष के व्यक्ति हैं उनके पास अपनी वोटर आईडी कार्ड होनी चाहिए। जिस दिन भी चुनाव की प्रक्रिया होगी उस दिन अगर आपका मतदाता सूची में नाम है तो आप क्या कर सकते हैं, वोट डाल सकते हैं। जिस भी पार्टी को आपको वोट डालना है आप उन्हें चुनें और आप अपना वोट जो है वो आसानी से डाल सकते हैं। उम्मीदवारों का नाम का नामांकन क्या होता है, हमने बहुत सारे पार्टियों के बारे में पढ़ा, जिस भी स्थान से जो भी पार्टी लड़ती है उसको उम्मीदवार बोलते हैं। तो मान लीजिए कि बीजेपी है और बीजेपी में से किसी एक व्यक्ति के द्वारा चुनाव लड़ा गया है तो उसी व्यक्ति को क्या हम बोलेंगे, वही व्यक्ति क्या कहलाएगा, उम्मीदवार कहलाएगा। और हाँ, लोकतांत्रिक चुनाव में लोगों के पास वास्तविक विकल्प होना चाहिए। यह तभी होगा जब किसी के भी चुनाव लड़ने पर लगभग किसी भी किस्म की बंदिश न हो। हमारी चुनाव प्रणाली ऐसा ही करती है, जो कोई व्यक्ति मतदाता वो उम्मीदवार भी हो सकता है, मतलब जो अठारह साल का है वो भी क्या कर सकता है, उम्मीदवार बन सकता है, जैसा कि मैंने आपको समझाया। या अठारह वर्ष में वोट डालने का अधिकार हो जाता है, जबकि उम्मीदवार बनने के लिए आपको पच्चीस वर्ष होना चाहिए। पच्चीस वर्ष में आप क्या कर सकते हैं, किसी भी पार्टी का उम्मीदवार बन सकते हैं। यहाँ पे जो दिखाया गया है यह एक उम्मीदवार के बारे में है, जिस तरीके से आता है वोट डालने जब हम जाते हैं, अठारह वर्ष के व्यक्ति जो ऊपर होते हैं वो उनका ये टिकट होता है, जिसमें कि निर्वाचक का नाम होता है, पिता का नाम होता है और जो भी संख्या होती है उसका लिंग लिखा होता है और जो भी जिस जगह पे भी आप वोट डालने जा रहे हैं उस स्थान का नाम दिया जाता है। चलिए, तो ये हमने जान लिया मतलब उम्मीदवारों के बारे में कि उम्मीदवार होते क्या हैं। तो अभी हम इस वीडियो को यहीं तक रहने देते हैं। ये वीडियो का पार्ट वन था और इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। इसका पार्ट टू जब हम बनाएंगे तो हम देखेंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you. मिलते हैं अपने इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट टू में।